तो दोस्तों हमकी स्क्रीन के ओपर एक क्या कह रहा है क्या कह रहा है क्या क्या है कुछा? The maximum speed of car on a road turns of radius 30 meter If coefficient of friction between tyre and road is 0.4 तो maximum speed क्या होगी? वो हमें निकालना है तो बच्चों दिया क्या है? तो दी है हमको radius radius कितनी है? 30 meter उसके बाद MU दिया है, तो MU कितना है? 0.4, V कितना है तो V आएगा, Underwrote MU RG, तो MU कितना है? तो MU है 0.4, R कितना है? 10, और G आ रहा है 9.8, तो यहाँ पर यह कितना हो गया? यह हो गया, 4 into 9.8, इसको simplify करेंगी, तो हमें क्या मिलेगा? तो हमें मिलेगा 10.84 मीटर पर सेकर तो option A सही है इसको note on कर लो